हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? Meera ki Rasoi में आपका फिर से स्वागत है। देखिए, आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही टेस्टी यूनिक रेसिपी। तो ये मैंने वन के जी लस्सी का पैकेट लिया है, एक किलो का, और ये उड़द दाल की मैंने पूरियाँ बनाकर रखी हुई हैं। तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ तड़के वाली लस्सी। तो तड़के वाली लस्सी में मैं ऐड करूँगी उड़द दाल की पूरियाँ और बेसन की पकौड़ी। तो चलिए मेरी वीडियो में बने रहिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप करके नहीं देखना, पूरी वीडियो देखिएगा। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपसे कोई भी मेरी रेसिपी मिस ना हो। तो देखिए, मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए और कढ़ाई गर्म हो चुकी है। मैं इसमें ऐड कर देती हूँ टू टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल, देसी तेल दो चम्मच के लगभग, और हम इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। फ्लेम को हम लो कर लेते हैं, ये देखिए। और हम आपके साथ शेयर करेंगे मसाले जो हम तड़के में यूज़ करेंगे और बाकी के मसाले भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। तो चलिए, हम जब पहले सबसे पहले लिया है हमने तीन से चार मिर्च सूखी लाल मिर्च, ये हम तड़के में यूज़ करेंगे। ये देखिए, तीन से चार सूखी लाल मिर्च है। और हम साथ में ले लेते हैं हाफ टेबल स्पून धनिया, साबुत धनिया है, ये देखिए। और वन टेबल स्पून हमने लिया है जीरा, ये देखिए। तो जीरा, धनिया और सूखी लाल मिर्च का हम तड़का लगाएंगे। आप चाहे तो हींग भी ऐड कर सकते हैं तड़के में, लेकिन मैंने हींग का यूज़ नहीं किया है। और मैंने बाकी के मसाले हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर लिया है और हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून लिया है मैंने गरम मसाला। ये देखिए, गरम मसाले ले लेते हैं और स्वाद अनुसार नमक ले लेते हैं और फ्लेम को लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पर हम तड़का लगाएंगे। तो ये देखिए, स्वाद अनुसार मैंने नमक ले लिया है और चलिए तड़का लगाते हैं हम। हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो मैंने सबसे पहले ऐड किया है सूखी लाल मिर्च और साथ में ऐड कर दिया है जीरा और साथ में ऐड कर देते हैं धनिया। और थोड़ी देर के लिए हम कुछ सेकंड के लिए ढककर रख देते हैं। ये देखिए, हमने ऐड कर दी तीनों चीज़ें। कुछ सेकंड के लिए ढककर रख देते हैं ताकि जो मसालों का फ्लेवर है, खुशबू है, वो बाहर ना जाए। तो इसको कुछ सेकंड के लिए ढककर रख देते हैं। और बाकी के जो मसाले हमने लिए थे उसका हमने घोल बना लिया है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमने घोल बना लिया है और इस घोल बना करके हम तड़के में ऐड कर देते हैं। ये देखिए, और अभी अभी हम इसमें लस्सी का लस्सी को ऐड नहीं करेंगे। अगर हम तुरंत लस्सी को ऐड कर देते हैं तो लस्सी को लस्सी फट जाती है। तो इस करके हम तड़के को बिल्कुल ठंडा करके लस्सी ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने जो तड़का लगाया है और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, और हम इसको ढक कर रख देते हैं कुछ सेकंड के लिए। और हम अपना जो आधा कटोरी पानी और ऐड करेंगे इसमें हम, ये देखिए आधा कटोरी के लगभग पानी और ऐड कर देते हैं ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से पक जाए, बिल्कुल कच्चापन ना आए। तो टोटल हमारा एक कटोरी पानी हो चुका है और हम इसको पकने के लिए रख देते हैं तीन चार मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर, ताकि जो हमारे मसाले हैं बिल्कुल पक जाए और बिल्कुल कच्चापन नहीं आए। तो इसलिए हम ढककर पकाएंगे इसको तीन चार मिनट के लिए। तब तक हम आपको आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप मेरी वीडियो को प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो।
और इस तरह से अपने घर में ये रेसिपी बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए तीन चार मिनट हो चुकी है तो हम देख लेते हैं इसको। हमारे मसाले बिल्कुल पक चुके हैं और खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है। ये देखिए, और हम इसको मिक्स करके इसको ढककर रख देते हैं। फ्लेम को हम लो बंद कर देते हैं बिल्कुल। ये हमारा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। तो फ्लेम को बंद कर देते हैं, आगे का प्रोसेस शुरू कर देते हैं। तो ये देखिए हमने लिया है हाफ कटोरी के लगभग बेसन। हम बनाएंगे पकौड़ी बेसन की। तो देखिए हम इसमें डाल देते हैं हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ टेबल स्पून हम डाल देते हैं इसमें हल्दी पाउडर और हाफ टेबल स्पून हम डाल देते हैं इसमें लाल मिर्च पाउडर। ये देखिए हाफ टेबल स्पून से कम है। और हाफ टेबल स्पून हम डाल देते हैं इसमें गरम मसाला। ये देखिए, और सभी मसालों को बेसन के साथ हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और हम इसका एक बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। तो देखते रहिएगा। तो देखिए हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका बैटर बनाएंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसको चलाते रहेंगे ताकि जो इसमें बिल्कुल लम्स ना पड़े, गुठलियाँ ना पड़े बेसन में, और अच्छे से चलाते रहेंगे। इस तरह से एक घोल बना लेते हैं। ये देखिए, और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आपसे कोई भी मेरी रेसिपी मिस ना हो। तो आप ये देखिएगा हमने जो इसका घोल बना कर रख लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। हम देख लेते हैं अपना तड़का कि ठंडा हो चुका है या नहीं। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है, अभी थोड़ा गर्म है। ये देखिए, और जैसे कि मैंने आपसे बताया कि आप ध्यान रखने वाली बात ये है कि इसमें लस्सी हम तुरंत ऐड नहीं करेंगे। अगर हम तुरंत ऐड कर देते लस्सी को तो वो फट जाती है। तो देखिए ठंडा होने के बाद करेंगे। और ये देखिए हमारा बैटर तैयार हो चुका है इस तरह से। ये देखिए हम जो बेसन का बैटर बनाया है पकौड़ी बनाने के लिए। तो देखिए हमारा जो तड़का है वो ठंडा हो चुका है। हम इसमें ऐड कर देते हैं लस्सी और थोड़ी थोड़ी लस्सी ऐड करते रहेंगे और इसको चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। और दोस्तों आप चाहे तो इसको लस्सी भी बोल सकते हैं, buttermilk भी बोल सकते हैं, या छाछ भी बोल सकते हैं, या मट्ठा भी बोल सकते हैं। अगर आप दही लेकर के उसको फेंट करके बनाएंगे तो भी और ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप दही फेंट करके भी इसको बना सकते हैं लस्सी को। तो देखिए मैंने पैकेट वाली लस्सी ली है और इस तरह से मैंने सारी मिक्स कर ली है तड़के में और इसको ढककर रख देते हैं हम रेस्ट करने के लिए। और देखिए हमने ये लिया है उड़द दाल और हमने पूरी ओवरनाइट भिगो कर रख दी थी। धुली उड़द दाल है ये, और ओवरनाइट रख करके हमने सुबह इसको अच्छे से धुल करके और हमने इसमें मिक्सी में दरदरा पीस लिया है, ज़्यादा बारीक नहीं पीसा है। और इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेते हैं। ये देखिए, और हाफ टेबल स्पून के लगभग हम इसमें कर लेते हैं मसाला ऐड, गरम मसाला है ये। और हम इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर लेते हैं हाफ टेबल स्पून के लगभग। आप कुटी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं अगर चिली फ्लेक्स ना हो तो। ये देखिए, और अच्छे से सभी मसालों को हम दाल के अंदर मिक्स कर लेते हैं। और दाल की हम पूरियाँ बनाएंगे और ये पूरियाँ बहुत ही टेस्टी लगती हैं। आप इसको चटनी के साथ खा सकते हैं, हरी चटनी के साथ, सॉस के साथ खा सकते हैं, या इसके दाल के वड़े बनाकर भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इसी तरह से हम इसको मिक्स कर लेते हैं।
ये देखिए, और दोस्तों ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आप अपने घर में बना करके देखिएगा और किसी भी फेस्टिवल पे बना कर खाइएगा इसको, जैसे होली या दिवाली या किसी भी, तो जब भी आपका दिल करे इसको आप खा सकते हैं। ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है। तो ये देखिए हमने मिक्स कर लिया और हमने कढ़ाई रख लिया है गर्म होने के लिए। इसमें तेल डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। हम अपनी पूरियाँ और पकौड़ियों को फ्राई करेंगे रिफाइंड ऑयल में। तो मीडियम फ्लेम पर हम कर लेते हैं और अपने हाथों की सहायता से हम पूरियों को तैयार कर लेते हैं। ये देखिए इस तरह से पूरियाँ ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, मीडियम साइज़ की पूरियाँ होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने ऐड कर दिया है तेल में और मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे हम पूरियों को, ताकि जो हमारी पूरियाँ हैं अगर हाई फ्लेम पर करते हैं तो पूरियाँ जल जाती है और अंदर से कच्ची रह जाती है। तो इसलिए मीडियम फ्लेम पर ही पूरियों को फ्राई करिएगा। तो देखिए एक एक पूरियाँ हमने हाथों की सहायता से इस तरह से ऐड कर दी है तेल के अंदर फ्राई होने के लिए। और बिल्कुल धीरे धीरे बनाइएगा पूरियों को, पूरियाँ फट जाती है दाल की, तो बहुत ही ध्यानपूर्वक बनाइएगा। और देखिए इतने अच्छे से हमने अलट पलट देते हैं इसको, क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई करते हैं। ये देखिए आप चाहे तो इसको वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसको लस्सी में डालकर खाएंगे। तो आपसे पूछना चाहूँगी किस किस ने ये आप रेसिपी का को बनाकर खाया है या किस किस को अच्छी लगती है, आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए इस तरह से हम फ्राई कर लेते हैं इसको। उड़द दाल की है ये, आप उड़द दाल छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं। मैंने धुली दाल ली है तो धुलने में भी आसानी होती है और ये फूल भी जाती है। आप छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने सारे जो पूरियाँ हैं इस तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, और मेरी वीडियो थोड़ी लंबी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। और बहुत ही मैंने आपके साथ तीन तीन रेसिपी शेयर की है। ये देखिए पूरियाँ हमारी क्रिस्पी हो चुकी है बिल्कुल। एक तो हमने उड़द दाल की पूरी बनाने की रेसिपी शेयर की है और आपके साथ पकौड़ी बनाने की रेसिपी शेयर करेंगे और आपके साथ जो तड़के वाली लस्सी है उसके उस वो भी करेंगे। तो ये देखिए वो तो हमने कर चुके हैं। और देखिए अब मेरी वीडियो को देखते रहिएगा। और देखिए इसी तरह से मैंने सारी पूरियों को इसी तरह से बना करके फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, और इस तरह से अलट पलट देते हैं। ये देखिए, और प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि किस किस को अच्छी लगती है मेरी वीडियो, किस किस को पसंद आती है मेरी रेसिपी। और मुझे इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा ताकि मैं आपसे और भी अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करूँ आपके साथ। तो ये देखिए इस तरह से, और आप बिल्कुल भी लाइक नहीं कर रहे मेरे वीडियो को, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से हमने पूरियाँ बनाकर तैयार करके रख ली है और कुछ बड़े भी बनाए हमने, तो वड़ा भी बहुत टेस्टी लगता है। और चाहे तो आप इसमें जीरा भी डालकर बना सकते हैं, मैंने कुछ जीरा भी ऐड किया है, आपको दिखा नहीं पाई। और देखिए इस तरह से हम बेसन जो हमने बैटर तैयार करके रखा हुआ था, इस तरह से हम पकौड़ियाँ बना लेते हैं बेसन की। और हमने इसमें सोडे का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया है और ना ही हमने कुछ एक्स्ट्रा यूज़ किया है इसमें। तो बिल्कुल देखिए हमारी बिना सोडे के ही पूरियाँ फूल, पकौड़ियाँ फूल चुकी हैं, ये देखिए। और हम इसको अच्छे से चला देते हैं और अच्छे से अलट पलट देते हैं और इनको भी हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। ये देखिए इस तरह से। और देखिए कितनी शानदार लग रही है, कितनी क्रिस्पी होने लगी है और कितनी फूल चुकी है हमारी पकौड़ियाँ। और आपसे बताना चाहूँगी, अगर आप इसको तड़के तड़के वाली लस्सी को अगर रात को बनाकर रखते हैं और पूरी आप पकौड़ियाँ डाल कर रखते हैं तो ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और आप इसको सुबह नाश्ते में भी खा सकते हैं जब भी आपका दिल करे। ये देखिए कितने अच्छे से हमारी जो पकौड़ियाँ हैं क्रिस्पी हो चुकी हैं और हम इनको निकाल लेते हैं। ये देखिए चलाते रहेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से फूल चुकी हैं और हम इनको निकाल लेते हैं इस तरह से छन्ने के चमचा लेकर के। ये देखिए हमने इस तरह से निकाल लिया है और इनका जो तेल है, जो ऑयल है, वो ड्रेन कर देते हैं इस तरह से। ये देखिए कितना अच्छे से हमारी जो पकौड़ियाँ क्रिस्पी हो चुकी है और बनकर तैयार हो चुकी है। हम इनको रख लेते हैं प्लेट में निकाल करके और इसी तरह से सारी पकौड़ियों को हम फ्राई कर लेते हैं। और देखिए चलते हैं हम अपनी लस्सी की तरफ। तो हमारी लस्सी जो हमने तड़का तैयार करके रखा हुआ था वो कितने अच्छे से मिक्स हो चुकी है। और हम इसमें जो हमने दाल के बनाकर रखे हुए हैं पूरियाँ, ये देखिए इस तरह से या तो पीसेस में तोड़कर डाल सकते हैं या आप पूरी भी डाल सकते हैं। ये देखिए तो हम इसमें ऐड कर देते हैं दाल की पूरियाँ, उड़द दाल की, और साथ में ऐड कर देते हैं हम अपने पकौड़े। ये देखिए और मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए और पकौड़ी भी हम इसमें डाल देते हैं। ये देखिए और बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसको आप डाल करके आधा घंटे के लिए रख दीजिएगा या आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं, तो ये फूल जाती है और बिल्कुल सॉफ्ट हो जाती है। तो देखिए हम आपको दिखाते हैं सर्व करके आधे घंटे के बाद, तीस मिनट के बाद। तो ये देखिए हम दिखा देते हैं आपको। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है हमारे तड़के वाली लस्सी में और कितने अच्छे से हमारी पकौड़ियाँ हैं वो फूल चुकर फूल चुकी है। ये देखिए कितने से। और हम आपको चमचे की सहायता से काट कर दिखा देते हैं, स्पून की सहायता से, कि बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है ये। ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से ये बिल्कुल जो हमारी लस्सी है वो पकौड़ियों के अंदर ऑब्जर्व हो गई है, बिल्कुल फूल चुकी है। और खाकर भी दिखाएंगे, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी लग रही है। और आपको दाल वाली पूरी भी दिखा देते जो हमने पीसेस में तोड़कर इसमें डाली है। ये देखिए और ये फूल फूल चुकी है, पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है प्लीज़ लाइक कीजिएगा, बताइएगा कमेंट्स करके। और मिलते हैं एक आपको एक नई रेसिपी के साथ, तब तक ले एंजॉय कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.